यहाँ पे बात करते हैं लेयर टू ब्लॉकचेन्स के बारे में। और जब लेयर टू ब्लॉकचेन्स की बात होती है तो सबसे ऊपर आता है हर किसी के दिमाग में पॉलीगॉन मैटिक का नाम, क्योंकि हर कोई ये चाहता है कि पॉलीगॉन मैटिक ने जैसा गेन दिया 2021 में वैसा भी हम गेन बना ले इस बुल रन में। एंड यहाँ पे जो लेयर टू ब्लॉकचेन स्पेस है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है इथीरियम इकोसिस्टम के लिए, क्योंकि मोस्ट ऑफ ट्रांजेक्शन्स जो हैं वो इथीरियम इकोसिस्टम की अब लेयर टू ब्लॉकचेन्स पे होने लग गई हैं। अब यहाँ पे हम कोशिश करते हैं अगला मैटिक किलर ढूँढने की, बट मज़े की बात यह है कि हमें मैटिक किलर ढूँढने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि मैटिक यहाँ पे ऑलरेडी ऐसा लग रहा है कि काफ़ी हद तक डेड हो चुका है। Dead as in in price action, क्योंकि यहाँ पे मार्केट स्लो चल रही है। मैटिक ने कोई खास गेन हमें इस साल में नहीं दिया है। सो यहाँ पे बहुत सारी लेयर टू ब्लॉकचेन्स आई हैं। We always try to find the next Matic killer जहाँ पे हमें एक डिसेंट गेन मिल जाए, हंड्रेड एक्स नहीं, फोर हंड्रेड एक्स नहीं, मैटिक की तरह मैं बोलूँगा एक छोटा गेन ही मिल जाए, ट्वेंटी थर्टी एक्स ही मिल जाए। बट अब आज की वीडियो में हम एक बहुत ही ज़्यादा एंटिसिपेटेड प्रोजेक्ट की बात करेंगे जो कि है जीके सिंक। सो सीधी सीधी बात करेंगे, ज़्यादा लंबी वीडियो होगी नहीं। यहाँ पे ये टीम ने हिंट दिया है कि जल्दी यहाँ पे टोकन लॉन्च हो सकता है एंड यहाँ पे बहुत ज़्यादा हाइप है अराउंड एयर ड्रॉप्स, ठीक है। तो क्योंकि काफ़ी सारे लोगों ने इनका एयर ड्रॉप किया है, मैंने देखा था 2021 में मुझे एक बंदा मिला था, वो तब से जीके सिंह का एयर ड्रॉप कर रहा है। तो चार साल की ग्राइंड है, तो भाई बिल्कुल वेट काफ़ी होगा। तो हम बात करेंगे about the project ecosystem stats, the danger and power to this project. मतलब यहाँ पे एक ऐसी चीज़ है जो डेंजर भी हो सकती है इस प्रोजेक्ट के लिए काफ़ी हद तक, एंड इस प्रोजेक्ट की बहुत अच्छी एक पावर भी बन सकती है। और यहाँ पे देखेंगे कि बाकी जो लेयर टू ब्लॉकचेन्स आई थी उनकी क्या परफॉर्मेंस रही, क्या मैं इसको बाय करने वाला हूँ जब ये लॉन्च होगा, नहीं करने वाला हूँ, बिकॉज मैंने इसका एयर ड्रॉप नहीं किया था। सो यहाँ पे हम स्टार्ट करेंगे वीडियो को, छोटी सी वीडियो रखने वाला हूँ, simple, quick and unbiased. And मुझे क्या लगता है कि जीके सिंह एक अच्छी इन्वेस्टमेंट हो सकती है कि नहीं हो सकती, can it make you rich? Basically it can make people rich but only airdrop hunters, जो कि दो तीन चार साल से मेहनत कर रहे हैं और जो जिन्होंने नहीं किया है उनको यहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी, एक अच्छा पंप मिलेगा कि नहीं मिलेगा, उस चीज़ की हम बात करेंगे। सो अगर आप चैनल पे नहीं हो तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, वीडियो को कर देना लाइक। आज की वीडियो का लाइक टारगेट है बहुत छोटा, जितना आप करना चाहो उतना कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। नीचे दिया हुआ है टेलीग्राम और ट्विटर का लिंक, जहाँ पे हम और भी काफ़ी सारा कंटेंट डालते हैं जो आपके काफ़ी सारा काम आ सकता है। सो अगर आपने ज्वाइन नहीं किया अभी तक तो ज्वाइन कर लीजिएगा। एज आपने वीडियो में देखा है, वार्निंग मैंने पहले ही दे दी है कि हमारा एक ही Telegram Channel है और उसका ऑफिशियल लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो प्लीज़ आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जब ऐसी चीज़ें करते हैं आप किसी भी यूट्यूबर की, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से ही करा करिए, क्योंकि बहुत सारे स्कैम्स हैं और हम उनको रोक नहीं सकते हैं। तो बात करें जीके सिंह की, तो as all the chains, ZK Sync जो है वो यहाँ पे बोल रहा है कि it is a fast blockchain. यहाँ पे सेवन मिलियन एड्रेसेस हैं, फोर हंड्रेड मिलियन ट्रांजेक्शन है, कॉस्ट जो है वो पॉइंट जीरो वन है एंड टीवीएल जो है वो इनका eight one five million dollars का है, विच इज़ गुड. एंड यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इतनी ट्रांजेक्शन, इतने यूजर्स इसलिए हैं क्योंकि यहाँ पे एयर ड्रॉप की स्पेकुलेशन है, ये बात क्लियर है, राइट। अब देखेंगे अगर इनका एयर ड्रॉप, तो इनका एयर ड्रॉप नहीं, सॉरी, इनका अगर इकोसिस्टम देखेंगे तो ठीक ठाक है, जहाँ पे कुछ बड़े बड़े डी फाई प्रोटोकॉल्स भी हैं, एन एफ टी मार्केट प्लेसेस भी है, गेमिंग भी है, इट लुक्स नाइस, ठीक है। बट यहाँ पे जो पास्ट मेरा एक्सपीरियंस रहा है लेयर टू ब्लॉकचेन्स को लेके, उसके हिसाब से मैं यहाँ पे इस पे भी डिसीजन लेने वाला हूँ। अगर हम देखेंगे डैप्स को कि यहाँ पे इनके इकोसिस्टम पे कितनी डैप्स बनी हुई है, क्या क्या बना हुआ है, तो हमें ज़्यादा अच्छा आइडिया रहेगा, ठीक है। सो यहाँ पे हम देख रहे हैं जीके सिंक को, एंड यहाँ पे आप देख सकते हो एक ये प्रोटोकॉल है कार्व, जिसमें 64,000 यूज़र्स एक्टिव वीकली हैं, क्योंकि यहाँ पे भी एयर ड्रॉप आने वाला है, राइट। लेयर थ्री है, डीमेल नेटवर्क है, सिंक स्वैप है। मेन इनका अगर हम देखें तो सिंक स्वैप को हमें देखना चाहिए, राइट। एंड कितने यूज़र्स एक्टिव हैं, 18,000 यूज़र्स हैं। आगे जाके और भी अच्छी अच्छी ऐप्स आने वाली हैं इस पर, लाइक डेरिवियो, तो अच्छा है, बुरा नहीं है, मैं बोलूँगा कि इट इज़ बैड। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे एल टू बीट पे, यहाँ पे आपको लेयर टूज़ की परफॉर्मेंस पता लग जाती है अगर आप देखोगे तो, राइट। सो अगर आप टोटल वैल्यू लॉक्ड में देखोगे तो भी जीके सिंक सातवें नंबर पे आता है, आठवें नंबर पे आता है, और रिस्क एनालिसिस छोड़ देते हैं हम, और हम फाइनलिटी देखते हैं कि कितने टाइम में फाइनलाइज हो जाती है या ट्रांजेक्शन, तो भी सातवें नंबर पे आता है, ठीक है। यहाँ पे अभी डेटा वैसे पूरा नहीं है, Arbitrum one is on the number one. Activity wise देखोगे तो एक्टिविटी वाइज भी सातवें आठवें नंबर पे आ रहा है आफ्टर ऑप्टिमिज्म, सबसे ऊपर चल रहा है बेस इस टाइम पे। एंड कॉइन बेस की लेयर टू ब्लॉकचेन है which is very interesting, built on Optimism. So यहाँ पे अगर देखोगे तो आप एक्टिविटी भी जो है ब्लॉकचेन पे वो धीरे धीरे ना कम होती जा रही है। ऑब्वियसली लोगों ने कर लिया एयर ड्रॉप के लिए अप्लाई, अब उनको मिल जाएगा तो उनका काम हो गया। सो मोस्ट ऑफ ट्रैक्शन जो है जीके सिंक पे वो बना है एयर ड्रॉप की वजह से। और यहाँ पे जीके सिंक के पावर की बात करें या जीके सिंक के लिए एक बड़े खतरे की बात करें तो वो एयर ड्रॉप हंटर्स ही हैं। मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। अब ये एक रैंडम अकाउंट है, I don't know. सो यहाँ पे इस भाई का birthday, happy birthday to you bro. और यहाँ पे इन्होंने गाड़ी खरीद ली है, यानी ये उन्होंने बोला है rewarded myself with two zero two two R X three fifty F sports beast, this is pre Z K air drop. और यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि काफ़ी मैसिव होने वाला, तो इनको एक्सपेक्टेशन बहुत है। और बिल्कुल हो गया, लोगों ने लाखों डॉलर की जो है ट्रांजैक्शन वॉल्यूम बना रखी है और उसमें उनके मैं बोलूँगा कुछ हज़ार डॉलर लग भी गए होंगे कई लोगों के, राइट। मैंने तो किया नहीं, मुझे पता नहीं है। सो यहाँ पे अगर देखो, अब ऐसा होता है चार साल किसी चीज़ को दिया, अगर इन्होंने हज़ार दो हज़ार डेढ़ दो हज़ार डॉलर का एयर ड्रॉप दिया तो, तो लोग पागल होने वाले हैं, क्योंकि सबकी एक्सपेक्टेशन क्या है कि जैसे आर्बिट्रम में, ओपी में, एप्टोस के टाइम पे लोगों को दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस हज़ार डॉलर के एयर ड्रॉप मिले थे, उस चीज़ को देख के यहाँ पे जीके सिंह पे लोग एक्टिव हो गए थे। बहुत सारे यूट्यूबर्स ने वीडियो बनाई, बहुत ज़्यादा ट्रैक्शन यहाँ पे मिला, और हो सकता है एक ठीक ठाक एयर ड्रॉप मिल भी जाए, बट अगर मोस्ट ऑफ लोगों को छोटा एयर ड्रॉप मिला तो वहाँ पे वो बहुत ज़्यादा खुश नहीं होंगे। एंड जिस देखो एयर ड्रॉप क्या होता है, it's free marketing, not free basically. तो यहाँ पे जो ब्लॉकचेन स्पेस है या फिर crypto स्पेस है, यहाँ मार्केटिंग का तरीका थोड़ा अलग है, है ना। वो अपने ब्लॉकचेन को टेस्ट भी करा लेते हैं आपसे और पता भी लग जाता है उनको क्या इश्यूज आ रहे हैं, कितना वो क्राउड हैंडल कर सकते हैं, फिर टेस्ट नेट से मेन नेट जाते हैं और फिर वहाँ पे रिवॉर्ड भी दे देते हैं। बात वही पड़ती है, मार्केटिंग करेंगे तो उतना ही पैसा लग जाएगा, तो उससे बेटर ये चीज़ होती है जहाँ पे टेस्टिंग भी हो जाती है। तो अब जो लोग मार्केटिंग में काम कर रहे थे अगर वो नेगेटिव मार्केटिंग करने लग जाएं तो बहुत ज़्यादा फड जो है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा जीके सिंह के बारे में। एंड जिसके मुझे हाई चांसेस लग रहे हैं क्योंकि अभी तक जो पास्ट में कुछ एयर ड्रॉप्स आए हैं जिन्होंने लोगों को बहुत ज़्यादा खुश नहीं किया, तो लोग, मैं बोलूँगा कि इस टाइम पे हो सकता है कि फंड चालू कर दे दो तीन दिन में। आज इनका काफ़ी अच्छा डिटेल आने वाला है कि ये क्या करने वाले है, क्या यूटिलिटी रहने वाली है, कितना एयर ड्रॉप आज या कल में आ जाएगा। सो अगर आप देखेंगे पास्ट के लेयर टू ब्लॉकचेन्स की परफॉर्मेंस जो अभी रिसेंट टाइम्स में मैं आते दिखे हैं, ठीक है, सिंपल सी क्विक सी वीडियो अबाउट जीके सिंक। हो सकता है इसके बाद मैं इसकी वीडियो भी ना बनाऊँ ऑन लॉन्च और मे बी आफ्टर लॉन्च, और सीधा अगर मुझे दिखेगा चार्ट पर बाइंग तो मैं बाइंग करूँगा। And will I hold it, क्या मैं इसको होल्ड करूँगा? अगर हम देखें स्टार्कनेट को, सॉरी मांटा को देखते हैं तो मांटा जब आया था तो मार्केट की कंडीशन अच्छी थी, जनवरी में आया था भाई, और यहाँ पे मांटा ने एक अच्छा पंप भी दे दिया था, एक डिसेंट पंप दे दिया था, दो डॉलर से साढ़े तीन डॉलर, पचास परसेंट का पंप, डिसेंट पंप था। एंड देन थोड़ा टाइम कंसोलिडेट करके इट केम डाउन, ठीक है। स्टार्कनेट को देखेंगे अगर तो स्टार्कनेट ने कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दी, मैं बोलूँगा। मांटा ने तो फिर भी एक पंप दिया था, और स्टार्कनेट को भी देख लेते हैं। स्टार्कनेट ने यहाँ पे आने के बाद एक 1.75 से लेके 2.63 तक का वही 50% के नियर का एक पंप दिया, and then it came down. Arbitrum को देखें तो आर्बिट्रम ने रिसेंटली जब मार्केट अच्छी हुई थी तो परफॉर्मेंस दी थी, बट वो पूरा मूव रिट्रेस हो चुका है, यहाँ से ब्रेकआउट मिला था, यहीं आ चुकी है मार्केट, ठीक है ना। तो आर्बिट्रम ने भी बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दी। यहाँ रीज़न क्या था, मोस्ट ऑफ इन, देखो मांटा का तो जो मार्केट कैप था कम था, स्टार्कनेट और आर्बिट्रम का मार्केट कैप बहुत छोटा था, है ना, अ, मतलब, अ, मांटा का ठीक था, इन दोनों का बहुत ज़्यादा था, ठीक है। तो और ऑप्टिमिज्म की बात करें तो ऑप्टिमिज्म ने एक डिसेंट परफॉर्मेंस दी थी, बट आने के बाद ये भी ड्रॉप हुआ था क्योंकि यहाँ पे भी मार्केट कंडीशंस सही नहीं थी। और महीना कौन सा था ये, जून तीन, और अभी हम कब है, कहाँ हैं, जून में ही हैं, ठीक है ना। तो जून के बाद हमने देखा जुलाई में यहाँ पंप आता हुआ, तो जुलाई में अगस्त में हो सकता है ऑल्ट कॉइन्स में आपको एक रिलीफ बाउंस या अच्छी रैली देखने को मिले, और वहाँ पे अगर ये लॉन्च करते हैं तो उनको फ़ायदा तो रहेगा। बट मेरा प्लान क्या है बाय करने का, सिंपल सी वीडियो, शॉर्ट सी, मैं नहीं खरीदना चाहूँगा। I don't want to be the exit liquidity of airdrop hunters, ठीक है। तो अगर तो बहुत अच्छा एयर ड्रॉप मिलता है तो वहाँ पे चांसेस बन जाते हैं कि जो एयर ड्रॉप हंटर्स हैं वो इसको होल्ड कर लेंगे। तो हम प्री मार्केट प्राइस देख रहे हैं, प्री मार्केट में खरीदना है नहीं खरीदना है, इट्स ऑल योर चॉइस, मैं नहीं खरीदता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे जो प्राइस चल रहा है वो पॉइंट एट वन चल रहा है, ट्वेंटी वन बिलियन टोकन्स की सप्लाई है, टोटल सप्लाई। सर्कुलेशन में आती है पंद्रह बीस परसेंट तो हमेशा ही, जैसा हमने देखा पास्ट में टोकन्स में। तो अगर बीस परसेंट सप्लाई आ गई तो चार बिलियन के अराउंड, और अगर ये पॉइंट एट पे खुल के भी पॉइंट सिक्स पे भी चले जाता है तो भी डेढ़ से दो बिलियन के अराउंड इसकी मार्केट कैप रहेगी। तो मैं डेढ़ से दो बिलियन की मार्केट कैप का लॉन्च हुआ कॉइन फर्स्ट डे में नहीं खरीदना चाहूँगा, क्योंकि पास का एक्सपीरियंस मेरा अच्छा नहीं रहा।
और टू बी वेरी ऑनेस्ट इसको लॉन्ग टर्म बैग में भी मैं नहीं ऐड करने वाला हूँ। कभी मुझे मौका मिलेगा, अगर मुझे ब्रेकआउट दिखेगा, मुझे दिखेगा ये बॉटम आउट होता हुआ चीप दिखेगा तो मैं इसको खरीदूंगा, इससे पैसा बनाऊंगा, पैसा बना के निकलूंगा। दैट इज़ माई ओपिनियन. अगर मुझे ऐसा लगता है मैंने अपनी थोड़ी स्ट्रैटेजी चेंज करी है अबाउट लेयर टूज। ओपी तो इज़ माई स्ट्रॉन्ग बैग, ओपी को मैं होल्ड कर रहा हूँ, right. Matic is there, Matic का मैंने आपको वीडियो बना के बताया था कि मैटिक से मैं निकलना चाहूँगा। Same is with Manta. Performance देंगे ये सारे कॉइन्स। आगे जाके आपको इथीरियम ईटीएफ की न्यूज़ आती दिखेगी कि ट्रेडिंग स्टार्ट होने वाली, हाइप बनेगी वहाँ पे, परफॉर्मेंस आएगी। बट मैं बहुत ज़्यादा लेयर टू ब्लॉकचेन होल्ड करने की जगह एक पे ही फोकस करूँगा, मुझे गेन उतना ही मिलेगा। हो सकता है मैं कोई ऐसी लेयर टू ब्लॉकचेन मिस कर दूँ जो बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर जाए और मेरे पोर्टफोलियो में ना हो, बट बात वही है, अगर मैं बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफाई करके रखूँगा और एक बहुत ज़्यादा भागेगी, एक कम भागेगी, एक भागेगी नहीं, तो फिर फ़ायदा उस हिसाब से बनेगा नहीं। So this was my video about ZK Sync. मेरा एक ही कंसर्न है, अगर इन्होंने नहीं दिया एयर ड्रॉप हंटर्स को एयर ड्रॉप, तो भाई इनकी बैंड बजने वाली है। And I don't think so this can give us Matic like returns. So इस, इस बुल रन में मैं अब जो है वो ज़्यादा फोकस लेयर वंस पे करूँगा, राइट। एंड लेयर टूज पे भी मैं बुलिश हूँ, मैं ओपी पे बहुत बुलिश हूँ as I told you earlier. और यहाँ पे मैं एआई सेक्टर पे देखूँगा, मीम्स मैं ट्रेड कर रहा हूँ, राइट। एंड गेमिंग सेक्टर पे मैं काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ, बट मैं लेयर टूज़ में बहुत ज़्यादा बड़ी बेट नहीं करूँगा। कर रखी है मैंने ओपी में बड़ी बेट, ठीक है। I am very bullish on Optimism, but यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा कॉइन्स में डाइवर्सिफाई नहीं करना चाहूँगा। And I have no plans to buy ZK Sync. And अगर आपने एयर ड्रॉप किया तो I hope कि आपको अच्छा एयर ड्रॉप मिले, all the best to you. आपने नहीं किया है तो आप पहले दिन पे आके इसकी वैल्यूएशन से डिसाइड कर सकते हो कि आपको लेना है कि नहीं लेना। Obviously it won't be a good idea. अगर ये देखो एक अच्छी मार्केट में लॉन्च हो रहा है तो एक बाउंस तो ज़रूर दे देगा आके, अगर डेढ़ दो बिलियन डॉलर की भी मार्केट कैप पे लॉन्च हो रहा है, ठीक है, फुली डाइल्यूटेड मार्केट कैप की बात नहीं कर रहा, बट अगर ये ऐसी मार्केट में लॉन्च होता है जिस टाइप की मार्केट में हम अभी हैं, तो भाई मैं इसको ख़रीदना नहीं चाहूँगा। मैं इसको शॉर्ट करके या फिर छोड़ के, छोड़ भी सकता हूँ इसको। शॉर्ट करना तो obviously I won't suggest to anyone, because आपको नहीं आता तो मत करिएगा, वरना मार्केट आपको उड़ा देगी एक ही कैंडल में। और अगर मैं नहीं भी करता हूँ इसमें ट्रेड तो भी मैं एक तरह से पैसा कमा रहा हूँ, क्योंकि मैं पैसा गंवा नहीं रहा हूँ। So this is my analysis about ZK Sync. आज पता लग जाएगा कि एयर ड्रॉप हंटर्स खुश हैं कि नहीं है, नहीं है तो जीके सिंक की बैंड बजने वाली है, दैट्स फॉर श्योर। तो मिलते हैं दोबारा अगली वीडियो, अगले कंटेंट के साथ, अगले कॉइन के साथ ब्लॉग व्लॉग पे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, सिंपल एनालिसिस सही लगी आपको, आपके प्लान में कोई अगर हमने इनपुट दिया बाइंग के सेलिंग के, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। आगे बात करेंगे और इंटरेस्टिंग नए कॉइन्स की। काफ़ी सारे नए कॉइन्स आने हैं, सारे तो बाई नहीं कर पाएंगे, बट काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम डिस्कस करेंगे। TWITTER पे मैं काफ़ी सारी वीडियोस, काफ़ी सारे चार्ट्स शेयर करता हूँ। आज भी कुछ इंपॉर्टेंट मैं शाम को शेयर करने वाला हूँ, तो आप जब ये वीडियो देख रहे हैं तब तक शायद वो चीज़ आ चुकी होगी। तो वीडियो देखने के बाद TWITTER को कर लीजिएगा ज्वाइन, नीचे दिए गए लिंक से। मिलेंगे दोस्तों, ध्यान रखिएगा।